वेल्कम तो प्रोटीज प्लीस प्लीस पाइक शेयर और सब्सक्राइब यह इस बड़ी रही है कमॉल जैस डबलू स्टील जैस पी एल सब में थोड़ी सी वीकनेस बढ़ती हुए और एक बीपी सेल की वीकनेस बढ़ रही है अब तो अल्मोस पाच टके के आसपास का डीप ग पीपी सेल वहां क्या है क्योंकि बीपी सेल ने डिक्कत कर दी साड़े पांच शाड़े चार पॉने पांच परसंट रहा है तो सब ने वह सब में रब आफ देखने को मिल रहा है आपको सब डेज लोज का असपास गावासर यह बीपी सेल देखिए और यह प्रेशर बीपी सेल में वीक्नेस है लेकिन इंडिन ओल को भी दियान देना चाहिए वन थर्टी फॉर का कोई स्टॉप लागार चले तो यहां पर भी 108 पॉसिबल है येस इस ऑईल मार्विटिंग अपनी में वीक्नेस है ओके बीपी सेल में भाई वीक्नेस है फोड़ा सा प्रेशर हुआ वीरू आप कुछ कहना चाहते हो आशिश लुकेट रिलांस बसमें आप देखें इस तरने डिस्क्री में आपकी स्कीन पर है मेरा को रिलांस अब देखें यहां पर आई सुलूशन में टिपने नी कर रहा हूं बट एक इंपोर्टन स्टॉक फूचर ने एक कृटिकल देखें पर एवन अपना शॉटस्ट मूविंग एवरेज एवन आ मिन टेन डेमा को टेस्ट करने की गुंजाइश ने तलाशी और अब क्या होता वह अब ओपनिंग और एक्जेक्ली सीम्पी जो है वो फ्लैट होते है यानि लोवर शेडो वाइल हो गया यानि ओपन और ल स्ट्रॉंग इंडेक्स कंपोनेंट अब देफिनेटल विरिंदर ची इंफाक्ट वीकली चार्ट को देखे तो पिछले हवते हाइस्ट वीकली क्लोजिंग इसने रेजिस्टर की थी और टेक्निकली अगर हम देखे तो वहाँ पर एक काफी क्लासिक बुलिश फ्लैग पाट अगले कुछ दिनों में ही पर्टिकलो स्टॉप में देखे जा सकते तो डेफिनेटल अभी भी यहाँ पर गिरावट में खरेदारी करने का ही की ही सलाह होगी स्टॉप्स आपको क्लियरी लगाना चाहिए अरौन 2700 पड़िश आपको डेली क्लूजिंग बेसे मेंटेन करना रहा है पुल बैक काफी शांदार रहा है रिकवरी भी काफी शांदार है और मुझे लग रहा है उमेद यहीं है कि 2840 के असपास के स्ट्रिंग भी कंफरडेबली देखे जा सकते हैं अगले कुछ हपतों में